Hello दोस्तों, कैसे हैं आप? जी उम्मीद करता हूं आप सब ठीक ठाक होंगे, बढ़िया होंगे और आपका शौक शिकार भी ठीक ठाक चल रहा होगा, बिल्कुल मेरी तरह। और यह भी उम्मीद करता हूं जो भी आपने शौक पाल रखे हैं वो बिल्कुल हष्टपुष्ट होंगे, तंदुरुस्त होंगे, बिल्कुल आपकी तरह। मेरे भाई फिर एक वीडियो जो है कमेंट के ऊपर किसी एक मेरे भाई ने मुझे बुझा है पेड़ लगाने के संबंधित में, जोड़े लगाने के के उनके पास जो ना मुझे मैसेज करा है कि मेरे पास जो ना एक छह महीने की मुर्गी है और मैं जो है डेढ़ साल का मुर्गा भी लेकर आ गया हूं, क्या मैं उनसे जो है क्रॉस करा सकता हूं कि नहीं करवा सकता हूं। मैसेज कुछ इस प्रकार था, पहले आप मैसेज चेक करें। तो मेरे भाई ये बता रहे हैं कि मेरे पास एक मुर्गी है और मुर्गा है डेढ़ डेढ़ साल का। तो मैं बता दूं, करवाने को तो हम करवा सकते हैं, लेकिन आपकी जो है इसमें कोई नहीं चल सकती। जब तक आपका मुर्गा पूरी तरीके से रेडी ना हो जाएगा तो वो भला कैसा मुर्गी को क्रॉस करेगा, या आपकी मुर्गी जब रेडी ना हो जाए होएगी तो वो कैसे भला क्रॉस करवाएंगे। तो आने वाले जो मतलब यदि वो आपस में मैटिंग कर भी लेते हैं, जो मुर्गियां आने वाले समय में अंडे देंगी और जो आप उन अंडों से चूजों को जो अंडे हैच कराएंगे और बच्चे निकलवाएंगे, तो क्या है आने वाले समय में वो बच्चे ना, जैसे कि हम जो aseel के शौक रखते हैं, खेल पानी के शौक रखते हैं, तो आपने देखा होगा जब वो उनके ना नोके टूट जाते हैं, नोके जो ना टूट जाते हैं, चोंच टूट जाती हैं और कांटे टूट जाते हैं फाइट के दौरान जो है ना वो कांटे टूट जाते हैं, या लकड़ी में ईंट में भाग रहे हैं मुर्गे आपस में लड़ रहे हैं या भाग रहे हैं, भागते भागते चल चलते जो ना वो लकड़ी में लग जाए या फिर ईंटों ईंट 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 में लग जाए, पत्थर पत्थर में, तो वो जो ना कांटे टूट जाए। तो क्या रीजन है इनका? वही रीजन है क्योंकि जो हमारा मुर्गा होता है, मुर्गा होगा मतलब डेढ़ साल का, हम भाई साहब कह रहे हैं कि हम जो ना डेढ़ साल का मुर्गा है उसे जो है ना हम पेड़ पर लगाएंगे तो ब्रीडिंग तो आ जाएगी, लेकिन जो है ना बच्चे भी निकल जाएंगे, लेकिन वो जो ना वो कच्चे होंगे। उन्हें हम कच्चे, मैं अपने हिसाब से आप बोलता हूँ कच्ची ब्रीड, कच्ची ब्रीड क्योंकि उनके जो है ना वही आने वाले समय में नोके झड़ेंगे, है ना, और जो है वो कील टूटेंगी और फिर क्या आएगा, हो सकता है वो ना घुटनों के ऊपर भी बैठ जाएं। जब उनके जो बच्चे निकलेंगे नेक्स्ट टाइम जो न्यू जनरेशन आएगी, न्यू ब्रीड आएगी, तो क्या होएगा कि उनके ना वो जब वो छह महीने से चार महीने से ऊपर को चलेंगे, हाइट आप उनकी खुराक लगाओगे तो वो ना धीरे धीरे कैल्शियम घटता चला जाएगा और वो घुटनों के ऊपर बैठ जाएंगे। तो ये है तरीका, बेस्ट बेस्ट तरीका जो है अपने मुर्गे को मुर्गी को जोड़े लगाने का, पेड़ लगाने का, ब्रीडिंग लेने का। कम से कम मुर्गी तो मेरे हिसाब से मुर्गी होनी चाहिए भैया जी, कम से कम भी जो है ना वो ढाई या तीन साल की, ठीक है, मुर्गी।
ढाई तीन साल की मुर्गी एक नंबर की, और भैया मुर्गा भी जो ना इसी लगभग का मुर्गा होना चाहिए, ठीक है। जब वो, क्योंकि ना वो फुल परंद होते हैं, पहले तो आप उसे खेल पानी में फड़काएंगे, जब वो आपको लगेगा हाँ ये थका थका सा हो गया है, इसकी उम्र हो गई है, तो आप उसे ब्रीड के लिए रख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये मेरा कुछ ओपिनियन था आपके लिए, मेरा अपना पर्सनल ओपिनियन है। कुछ आपकी क्या राय है आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, या इस वीडियो में कोई कमी बेसी है तो भी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका उत्तर वीडियो के माध्यम से जरूर दूंगा। आप मुझे व्हाट्सएप पे भी जो है मैसेज कर सकते हैं या अपना शौक का वीडियो मुझे भेज सकते हैं। दोस्तों बाकी आप खुद समझदार हैं, मेरे ज़्यादा समझदार हैं। मिलता हूं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।